आप कुछ भी ऐसा कर देते हैं जो वाइरल हो जाता है कुछ चीजे तो गलती से वाइरल हो जाती हैं लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वाइरल होने के लिए किसी भी हद तक चले जाते हैं आए दन कोई न कोई ऐसा वीडियो शोचल मीडिया पर वाइरल होते रहता है जो से देख आप हसी नहीं रुखती हैं दुख भी मनाते हैं और गुस्ता भी चाहिर करते हैं ऐसा ही एक वीडियो इन दिनों बिहार के सामने आ रहा है वीडियो में साफ तौर पर देखा जा रहा है कि बीच सरक एक ट्रक पर एक लड़की ने डांस करवाया जा रहा है वहीं वीडियो में साफ तौर पर सुना जा सकता है कि लड़की भोजपूरी गाने पर डांस कर रही है दरसल एक वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जुसमें देखा जा सकता है कि बीच सरक पर एक ट्रक खरा है और उस पर एक डांसर डांस कर रही है वीडियो में सुना जा सकता है कि डांसर भोजपूरी गाने पर डांस कर रही है ये भी वीडियो में साथ तोर पर देखा जा सकता है ट्रक के पीछे कई गारिया खड़ी है इस त्यासा प्रतीत हो रहा है कि ट्रक के कारण उन्हें निकलने के लिए रास्ता नहीं मिल रहा है वहीं आयोजकों को इस बात से कोई फरक नहीं पर रहा है वो अपने में ही मगन है जानकारी के लिए बता दे कि ये वीडियो सोसल मीडिया ट्विटर यारी एक्स पर वाइरल हुआ है अड़ देरेट छपड़ा जिला नाम के यूजर आईडी से शेयर किया गया है शेयर करने वाली ने दावा किया है कि बिहार के नारंपूर का वहीं उस वीडियो पर अब तक 9 लाग से जादा लोग देच चुके है वहीं लोग इस वीडियो पर कमेंट भी कर रहे है एक यूजर ने लिखा है कि कोई TTO साहब को ट्रक पर ओबर लोडिंग की कबरे दे दो भाई क्योंकि ट्रक माल्ड होने के लिए बना है तो वहीं एक अन्य यूजर ने लिखा है कि बिहार वाली किसी से कम थोड़ी है वही एक अन्य यूजर ने लिखा कि बिहार वालों ने सबसे ज़ादा बिहारियों को बदनाम किया है तो वही एक यूजर ने लिखा कि जटके से स्टार्ट करें ड्राइवर साहब जी हाँ, तो ये तमाम कमेंट सी जो इस वीडियो पर सोशल मीडिया अकाउंट आपको बता दी कि ये जो वीडियो है, ये काफी तेदी से सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जुसमें ये देखा जा सकता है कि ये एक लड़की है जो ट्रक के उपर खड़ी है और ट्रक के उपर करके भोश पूरी गाना पर डांस करते हुई नसल आ रही है आज पास की लोग परिशान भी दिख रहे हैं लेकिन ट्रक वाले और लड़की कोई कोई फरक नहीं पर रहा है अब इसको आप क्या नाम देंगे भाई सोशल मीडिया का जमाना है लोग कुछ भी कर जाते हैं ऐसे ही तमाम अब्डेट्स के लिए बने रहे हैं NBC24 पर